हेलो मैं दियर फ्रेंड्स वेल्कम बैक ट्यो एवर ग्रीन बुटीक होप यौल आ फाइन और आज की यह वीडियो होने वाले यह सेल वीडियो जिसमें मैं आपके रहें लेकर आहिए हूं प्रॉपव पार्टी भी है सूर कुछ पकिस्तानी ओरिजिनल है कुछ इंडिया ने म सेल प्राइस पर मिलने वाले हैं तो उमीद करती हूं वीडियो पसंद आएगी और करने के लिए बस स्क्रीन शॉट्स लेने हैं और वाट्सिप नबर पे सैंड करना है मोड्य पेमिंट ऑनलाइन रहेगा फाइफ मोड्य पेमिंट है गूगल पे फोन पे पे टीम नेट बै होगा और आज यह सारे कंप्लीट सूट है कोई भी इसमें टूपीस नहीं है सब आपको थ्रीपीस मिलने वाले हैं शोट बॉटम दुपट्टा थ्रीपीस रहेंगे दो मैंने इसमें लहंगे एड किये हैं पकिस्तानी लहंगे है तो बस मैं आपको अब यह दिखाना शुर एंट यह यह लोर में है रiset बतलर का निक्लाइन बनावा है बीच में सारा ही मेरा वर्क हो रहे है है यह इससे स्लीफ का वर्क आई गया और इसी तरह से यह था यह एक्साइड यह शिफॉन इस्टफ है पकिस्तानी और यह इसका दुपट्टा दुपट्टे पर बॉर्डर आएगा यह बॉर्डर है फिर पूरे दुपट्टे पर आपको इस तरह से बूटी मिल जाएगी और यह इसका बॉट्टम कम्प्लीट थ्री पीस है अब यह देखें यह मुकेश वक में इसमें दो सुट एड़ की है मैंने एक में यह सिल्वर कलर का मुकेश वक है एक पर गोल्डन कलर का डिजाइन ओल्मोस्ट सिमिलर है पैटर्ण भी सिमिलर है बस मुकेश का काम गोल्डन और सिल्वर है यह सब वर्क हो रहे है त्रेड वोग है और मुकेश वर्क हो रहे है इस पर सिल्वर कलर का मुकेश वर्क है यह शोट का डिजाइन अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखाती हूँ, देखिए ये स्लीप का वर्क आ गया, ये दुपट्टे का बॉर्डर है, ये दुपट्टे पे आपको इस तरह से बूटी मिल जाएगी, ये परलू का वर्क आ गया, तो इस पे हो रहा था सिल्वर कलर का वर्क, और ये इसका बॉटम, अब इसी का सेव मैं आपको गोल्जन कलर में दिखा रही हूँ, सिमिलर सही डिजाइन है, ये गोल्जन कलर वाला है, ये इसका दुपट्टा है, और ये बॉटम हो गया, ये सारे अभी तक तीनों औरिजिनल पकिस्तानी पीसिस थे, अब ये देखें, ये महिश्वरी सिल्क शोट है, पुरा रेशम का वर्क और जरी वर्क हो रहा है, रेशम वर्क जादा है, हाइलाइट के लिए जरी यूज हुआ है, ग्रे कलर है ये, मतलब इसकी जो वेर्ट आ रही है, तो ये 60 है, ये इसका रस्ट कलर का बॉटम है, और ये पियोशी फॉन में दुपट्टा, एमरोईड दुपट्टा मिल रहा है, ये दुपट्टा हो गया, हेवी एमरोईड दुपट्टा है, लग्जरी पियोशी फॉन स्टफ है, अब ये पीच कलर में कॉटन में सूट है, जैकार्ट कॉटन है, पुरा रेशम का काम हो रहा है, बहुत फाइन एमरोईड रियो, बहुत गफ एमरोईड रियो है, और ये इसका बॉटम, ये पियोशी फॉन में डुपट्टा है, इसके उपर भी सारा रेशम का काम है, बहुत ही खुब्सूरत ठीसल लगे हैं, कॉर्नर में डुपट्टे की, इस तरह से एमरोईड रियो है, बहुत फाइन एमरोईड रियो हुई भी है, तो ये पीच कलर है, अब ये ग्रेशेड है, ये कोटा चैक स्टाफ है, कोटा कॉटन है, इस पर रियोशम और मिरा वख हो रहा है, हल्का सा जरी भी योज़ हुआ है, दिखें इस तरह से, ये ग्रेश कलर है, ये इसका बोटम आ गया, कोटन में है, ये दो पट्टा, ये लग्जरी प्योशिपॉन स्टाफ दो पट्टा है, एमरोईड है, अब ये मसलिन कोटन में, तोड़ा पेंग सा शेड है ये, ये फ्रांट साइड हो गया है, यहाँ देखें, रेशियम से अमरोईडरी है, ये सब को रेशिया स्टाफ है, साइड में स्लिफ्स के उपर अमरोईडरी और ये स्लिफ्स का स्टाफ अलग दियावा है, ये इसका बॉट्म, ये दो पट्टा, तो भी से भी साइड कर रहे हूँ, अब ये देखें, ये सिल्क में शिर्ट है, क्रेप में इसका बॉट्म है, प्योर और्केंजा में दो पट्टा, महरून कलर है, रेशियम और ये पेपर में रवर्क हुआ वह है, इस तरह से, ये इसके दामन में बॉडर आ रहा है, इम्रोईड बॉडर है, प्योर क्रेप में इसका ये बॉट्म, और ये और्केंजा में हेवी एम्रोईड दो पट्टा है, पूरा रेशियम वर्क हो रहा है, काफी हेवी और गफ एम्रोईडरी है, आप देख सकते हैं, बहुत फाइन एम्रोईडरी है, प्योर और्केंजा एकड़म सॉफ्ट शिफॉन की तरह रहता है ये, शेड इसका महरून था, अब ये फिरोजी कलर है, ये और्केंजा का सूट है, शेड दुपट्टा दोनों प्योर और्केंजा है, बॉट्म प्योशें टून में हैं, इस तरह से सब ये वर्क हो रहा है इसके उपर, निकलाइन के उपर ये हैंड वोक है, कड़दानी का साइड में ये सब भी हैंड वोक हुआ है, ये सब इस तरह से वर्क है, ये इसका बॉट्म, और ये दुपट्टा है, सब इम्ड़ोईट्री और ये दुपट्टे के उपर भी, तो अब यहाँ से इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, अब ये दिखें, पिस्ता ग्रीन कलर है, इसमें शॉट दुपट्टा और केंजा का है, बॉट्म प्योशिन टून, ये दिखें, निकलाइन के उपर बहुत भी फाइन हैंड वोक हुआ है, ये रेश्यम वोक, मिरेव वोक, करदाना, स्टॉन, सब इस तरह के मिटीरियल यूज़ करके, सारा हाथ का काम है, रेश्यम और सीक्मेंस के साथ ये अब्रोईड जी हुई है दामन में, ये इसका बॉट्म आ गया, और ये और कैंजा में हैवी अब्रोईड आपको दुपट्टा मिल रहा है, बहुत हैवी अब्रोईड जी हुई भी है, इस तरह से, तो ये दुपट्टा हो गया है, यहाँ से आप इसका स्क्रीन शॉट ले सकने हैं, पिस्ता ग्रीन कलर है, बहुत ही प्यारा कलर है, अब ये देखे, पिंक कलर का सूट है, बना आर्सी और कैंजा है, तर्मन पर ये अब्रोईड जी हुई भी है, निकलाइन के उपर बहुत ही फाइन हैंड वोक है, यह आप देख सकते हैं, हाथ का काम हुआवा है, यह इसकी स्लीव्ज है इस तरह, यह बॉटम आ गया, और और कैंजा में ही अब्रोईड दुपट्टा है, यह देखें, भूट फाइन एम्रोईडरी है, तो अभी इसे मैं साइट कर रही हूँ, आपको आगे के सूट दिखाने हैं अभी, अभी देखें, पिट्रोल ब्लू कलर का शेड है, यह भी प्योर और किंजा है, यह दामन पे रेशम का वोक हो रहा है, मल्टि कलर रेशम यूज हुआ है, फिर यह निकलाइन है, निकलाइन के उपर करदानी का हैंड वोक भी है, बहुत ही स्मॉल साइज करदाना यूज हुआ है, हैंड वोक में बहुत लाइट वेटेड, यह स्लीव का वर्क आ गया, यह इसका बॉटम, यह बड़ा खुप्सूरत सा दुपट्टा है, डिजाइनल सा दुपट्टा है, यह देखें, यह इसका दुपट्टा आ गया, सब एम्ड़ोईजरी हो रही है दुपट्टे के उपर, तो आप यहां से इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, अब यह बनार से सल्क स्टफ है, सल्क में बॉटम है, प्योशी पॉण में दुपट्टा है, यह शॉट का फ्रांट साइड हो गया है, साइड में स्लीफ के लिए बॉडर दिया है, यह इसका बॉटम और यह, प्योशी फॉण में दुपट्टा, यह दुपट्टा आ गया, हेवी एम्रोइड दुपट्टा मिल रहा है, फोर साइड बॉडर है, तो अभी से भी साइड कर रहे हूं, फिर आपको आगे के सूच दिखाती हूँ, अब यह दिखें, यह दिखेंग फॉल स्टेज्ट सूट है, स्मॉल साइज में है यह स्टेज्ट, मार्जिन देखें काफी है, दोनों साइड से अच्छा खासा मार्जिन है, लेकिन अभी यह स्मॉल साइज है, 38 साइज है, मेरी ख्याल से 42 तक यह लूज हो सकता है, लेकिन अभी 38 में ही है, यह पूरा हैंड वोक हुआ वाइन इकलाइन के उपर, बहुत फाइन, बहुत स्मॉल साइज के करदाने से सब हैंड वोक है, रेशम की हैंड रोइडरी है, गुर्टा है, इसमें भी लाइनिंग लगी है, बहुत ही खुप्सूरत वाइगे, और यह इसका दुपट उर्जिएंज कलर करदाícia के वाइग फाइभ्जन, का कला कंट्रास्ट आप देखें पीछ कलर है एक जिक ली और इंज भी नहीं है वह कि अच्छा कलर है तो आप यहां से इसका स्क्रेंशॉट ले सकते हैं अब कुछ पीसिस मुझे आपको पकिस्तानी दिखाने है दिखें वाइन कलर का शिपॉन का सूट है कमप्लीट शोट बॉटम दुपट्टा यह बैक साइड होगी है शोट की और यह फ्रांट साइड है यह स्लीब्स आ गई यह दुपट्टा है जाल वॉप में काफी हैवी दुपट्टा भी है यह दुपट्टा आ गया और यह प्योशिन टून में इसका बॉटम कमप्लीट थ्रीपी सूट है वाइन कलर है अब यह दिखें गोल्जन कलर है गोल्जन कलर के साथ यह रस्ट कलर का बॉटम है अब भी आपको इसका बैक साइड दिखाती हूँ कि दिखें बैक साइड का बॉर्डर कुरा रेश्यम वोग हुआ वह है यह फ्रन्ट साइड है यह निकलाइन आ गया यह सब भी वर्क है इस तरह से यह इसकी स्लीब जा गए यह बॉटम और यह दुपट्टा है शिफॉन स्टफ में ही दुपट्टा है लैंध्वाइज यह क्रीम कलर का है बीच में गुल्डन कलर का ही वर्क है सारा अब यह जेपतन का सूट है यह क्रीम कलर में है यह इसका बॉटम यह शोट का फ्रांट साइड है यह दामन का पैच आ गया बैक और फ्रांट का यह बैक साइड है और फ्रांट साइड पे अगर आपको दोनों साइड पैनल लगाना है तो एक्स्टा स्टफ है इसमें यह देखें यह पूरा बैक और फ्रांट के लिए दियावा है यह स्लीव जाग यह इसका दुपटा है इस तरह से आप कटिंग भी करवा सकते हैं कट वक हो जाएगा कबूरे बने हैं दुपटे के उपर अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ यह पाकिस्तानी लहंगे है दिखी प्रोजी कलर में शिफॉन में दुपटा है और नेट में इसका लहंगा और शोर्ट है काफी हैवी वोर्क है फ्रणट बेक दोनों तरफ काफी हैवी वर्क है एक साब वर्क आ रहा है पूरा जरी की म शियम्ड़ी हो रहे और इस पर स्टून वक है यह इस्तरह को लहंगे के स्टफ हैं आप इसमें गाउन ही बना सकते हैं यह देखें पूरा हेवी रेशम वोग हो रहा है और बैक फ्रंट बिल्कुल सिमिलर है यह बैक साइड है और यह इसकी शोट है तो देखें आप इस तरह से उपर का यौक बना सकते हैं और यह नीचे आड़ कर सकते हैं तो इसमें गाउन भी बन जाएगा बहुत ही खुब्सूरत पकिस्तानी यह बैक साइड और यह इसके स्लीप का स्टफ आ गया और लक्जरी पियो शिफॉन स्टफ में दुपट्टा है दुपट्टा रेडी टु वियर है आप चाहें तो लहंगा स्टेजड करवाईए चाहें तो गाउन स्टेजड करवाईए यह इसका दुपट्टा आ गया कलर भी बहुत प्यारा है अब जो मैं आपको दिखा रही हूँ वह कंट्रास्ट में आये थी ब्लू और वाइन कलर इसमें पूरा जरी का काम है यह इस तरह से पूरा हैवी जरी रेश्यम वाक आ रहा है उस पे स्टोन वाक है कि यह शोट हो गई है कि यह स्लीव जा गई और वाइन कलर में ही इसका यह दुपट्टा है यह नेट स्टाफ के उपर है क्रफी हेवी एंब्रोइड लहंगे है यह और और पकिस्तानी है तो आप यहां से इसका स्क्रेंशॉट ले सकते हैं यह इस वीडियो का लास्ट सूट और डिजाइन था अभी आप लोग को जो भी अच्छा लग रहा हो जल्दी से स्क्रेंशॉट लें वाट्सिप नमबर पर सैंड कर दें प्लीज चैनल को लाइक शिया सब्सक्राइब जरूर करें दौाओं में याद रखिएगा टेक कियर अलाहाफेज